तो जैसे कि आज की इस वीडियो में हम डिस्कुस करने वाले हैं ट्रांज्डक्शन और ट्रांज्डक्शन में इस वीडियो में पढ़ाया है उसी का नोट्स जैसे यह पेज है इसके आगे जो नोट्स है तो आपको मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे रहा हूं यहां प तो इसमें क्या होता है कि transfer of bacterial DNA from one back cell to another with the help of bacteria of all मतलब कि यहां पे भी bacterial DNA जैसे कि transformation में भी पढ़ा था कि क्या होता कि एक donor था और एक recipient था यहां पे ठीक है तो donor जो bacteria था उसकी death हो जाती थी जिसके वज़ा से उसका DNA था वो सी बसता था तो naked DNA वज़ता यह फिर क्या हो जाता था transfer हो जाता था दूसरे bacteria में इसमें भी क्या होता है कि एक bacteria यहां पे donor bacteria होगा और एक recipient bacteria होगा इसमें क्या होगा इसकी death नहीं होगी तो फिर लेकिन जो इसका genetic material हो ट्रांसफर होना चाहिए इसमें transaction में भी होगा क्या होगा कि transfer of genetic material from one bacteria जो donor है to another recipient bacteria तो कैसे होगा किसी के help से होगा तो with the help of bacteria of phage यह important transaction में कि bacteria of phage के help से होता है और bacteria of phage क्या होता है पता होगा अगर नहीं पता तो मैं बताता हूँ यह bacteria of phage नाम से आपको यह bacteria नहीं यह एक virus होता है special यह एक ऐसा virus होता है जो कि bacteria को effect करता है तो transaction का definition क्या देखेंगे कि process of transfer of bacterial DNA from one cell to another by a bacteria of phage से होता है genetic material transfer दो टाइप के होते हैं generalized और specialized तो आज के उस वीडियो में हम generalized transaction को discuss करेंगे देखो generalized transaction और specialized transaction के definition इसमें simple basis आपको समझना है मैं आपको आगे diagram से समझाओंगा definition देख लो इसमें यह धियान रखना है कि जो DNA fragment का transfer होता है DNA segment को जो transfer होता है तो यह होता है कौन से बैक्ट्रियोफास लाइटी बैक्ट्रियोफास से होता है जन्रलाइज में यहां पर यह क्या है यह मैंने दो आपका DNA बना यह बैक्ट्रिया बनाया तो यह पहला बैक्ट्रिया डोनर बैक्ट्रिया और यह आपका recipient बैक्ट्रिया तो डोनर बैक्ट्रिया का जो DNA डोनर डीन है उसको मैंने green color से किया है और recipient का ऐसे किया है इस में क्या होना है कि इसका genetic material इसमें transfer होगा तो जब transfer हो जाएगा तो finally structure का जो बैक्टरियल structure है वो क्या बनेगा ऐसे बनेगा तो हमें resultant यह करना है यह ना transfer of genetic material from donor bacteria to recipient donor से जब recipient में transfer होगा तो हम यही बनेगा लेगिन क्या है कि generalized transduction with the help of क्यों सा होड़ा lighting bacteria fast से तो अब हम तो हमारे बने गा यह आभी बनेगा जो आपका यह ऐसे बैक्टरिया बनेगा जिसमें की डॉनर बैक्टरिया का भी DNA है तो कैसे steps हैं कि कैसे यह resultant यह ऐसे बनते हैं तो और विद्ध अप लाइक बैक्टरी फास क्योंकि यह transfer तो तो सबसे पहले हैं यह नहीं अब इसने कि अपने जीनोम को इंजक्ट कर दिया तो यहां हो गया अब यह लाइटिक साइगल को फॉलू करेगा अगर जिसको पता है लाइटिक साइकल क्या होता तो वह समझ जाएंगे लेकिन जिसको नहीं पता है उसके लिए मैं बता दोता किलाइटिक साइकल में क्या होता है कि जब जीनोम चला जाता ना तो यह जो आपका जो बैक्टरियोफास का कंपोनेंट है जैसे कि यह इसका हैड हो गया यह हैड हो गया यह शीथ हो गया यह टेल हो गया कॉलर हो गया यह सब यह सब इसके कंपोनेंट से अलगल है तो इसके फ component बनेगा तो जब component बनने लगा तो देखो component बनने के बाद नया हमारा बैक्ट्री ओफाज बना तो क्या होता है जब बैक्ट्री ओफाज कुछ है तो उसके पास तो अपना जिनोम यह है ही यह बैक्ट्री ओफाज जिनोम है लेन क्या होता है कि कुछ ऐसे बैक्ट्री ओफाज यहां simple था जिसका ऐसा है यह नया बनतू रहा है यहाँ पर जिने इसमें कुछ खूँ ऐसे हैं जिसके जिसमें की यह bacteria phage हो गया यह green ओले यह ऐसे bacteria phage है जिसमें की यह आपका जो है इसका जो genome है यह किसका genome चला गया यह DNA का sorry यह बैक्टरिया के जिनोम चला गया है अब क्या होगा कि जब इसकी लाइसिस होगी यह निकलेगा बाहर बैक्टरियोफाज जब रिलीजड होगा तो ऐसे बैक्टरियोफाज है जिसके पास नॉर्मल जिनोम है उनका ही एन कुछ ऐसे बैक्टरियोफाज है जिनके पास जिनो कर गा तो यह donor bacteria का तो यह आगंसे और टॉनर डोनर से निकल घए अब जब यह बैक्टेरियो फार्ज जिसके पाद यह जिनोम कौन सा है यह आपका डोनर बैक्टेरियल जिनोम है इनके पास यह आपका बैक्टेरियो फार्ज है अब यहां क्या हुआ कि यहां पर जब इसने इंजेक्ट किया अपना इसका जैनिक मेटेरियल तो यहां पर इंजेक्ट कर लिया यहां पर क्या होगे जैनिक मेटेरियल किसका है यहां पर यह जैनिक मेटेरियल किसका है तो यह जैनिक मेटेरियल आपका डोनर बैक्टेरिया का लाइ बसक्स असे definain life फंगाल फंगे नियुम आप्पेरियों हो जाएंगे तो फ्रूद貨 का जैंगे जोक में तो यह दर आभ गुरियों color का donor green वाला जो था ये one bacteria to another इसमें तो at last हो गया तो with the help of किस से bacteria phars है तो bacteria phars नहीं पहले infect कर के यहां अंदर आया bacteria phars नहीं यहां पे इसको लाया उसके बाद जब यह आपका ये कौन सा genome है ये donor bacteria का genome हा गया और ये आप का या लिख देता हूं ये donor bacteria का genome है और ये क्या है recipient bacteria का genome है तो इन दोनों में क्या हो जाएंगे अब ये दोनों आपस finally exchange हो गए hence donor bacteria DNA is exchange for some other recipient bacteria तो यहाँ पे gentil का transfer हुआ तो definition proof हुआ कि transfer of genetic material from donor bacteria one bacteria to recipient bacteria donor का जो green था वो transfer हो गया इसमें recipient में जो red है और किसके through हुआ with the help of bacteria फार जो कि आपके यहाँ पे light है तो आपको आई हो कि यह समझ में होगा अगर समझ में होगा तो प्री चन को like करना share करना and subscribe करना thank you